भारत वर्सेस बांग्लादेश के बीच खेला गया काफ़ी खतरनाक विस्फोटक दूसरा टी ट्वेंटी मुकाबला। पहला टी ट्वेंटी का मुकाबला हारने के बाद बांग्लादेश के गेंदबाज और कप्तान काफ़ी ज़्यादा बौखलाए हुए थे। दूसरा टी ट्वेंटी का मुकाबला जीतने के लिए काफ़ी ताबड़तोड़ तरीके से मैदान पर डट कर गेंदबाजी कर रहे थे। जी हां दोस्तों, भारतीय टीम के तूफानी विस्फोटक बल्लेबाज सूर्यकुमार यादव और रिंकू सिंह ने दूसरे टी ट्वेंटी मुकाबले में ताबड़तोड़ बल्लेबाजी करते हुए यहां पर बोर्ड पर इतने रन ठोक दिए जिसको देख करके बांग्लादेश के गेंदबाज और कप्तान कांप उठे। जी हां दोस्तों, भारतीय टीम के तूफानी विस्फोटक बल्लेबाज यशस्वी जायसवाल, शुभमन गिल, ऋतुराज गायकवाड़, अभिषेक शर्मा, विकेट कीपर बल्लेबाज ऋषभ पंत और हार्दिक पांड्या जैसे खतरनाक विस्फोटक छह बल्लेबाज जब पूरी तरीके से फ्लॉप रहे और नब्बे रनों के भीतर ही यहां पर आठवें ओवर तक आउट हो चुके थे, तो भारतीय टीम की कमान सूर्य कुमार यादव, रिंकू सिंह ने संभाली। सूर्य कुमार यादव और रिंकू सिंह की तूफानी विस्फोटक बल्लेबाजी देखकर कोच गौतम गंभीर को अपनी आंखों पर भरोसा नहीं हुआ। तो वहीं क्रिकेट के भगवान कहे जाने वाले सचिन तेंदुलकर, महेंद्र सिंह धोनी, युवराज सिंह जो आज तक न कर पाए वो तूफानी खतरनाक विस्फोटक शेरों ने दूसरे टी ट्वेंटी मुकाबले में कर दिखाया। जी हाँ, पहला टी ट्वेंटी का मुकाबला सिर्फ सैंतीस रनों से जीते थे, लेकिन दोस्तों दूसरा टी ट्वेंटी का मुकाबला तीन सौ रनों से जीते और बांग्लादेश की टीम के गेंदबाज और कप्तान की धज्जियां उड़ाने में कोई कसर नहीं छोड़ी। सब कुछ आपको पूरा का पूरा लाइव हाईलाइट रोमांचक मुकाबला इस छोटी सी वीडियो में दिखाने वाले हैं। बस आप लोगों से छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो को अगर देख रहे हैं तो प्लीज़ शुरू से लेकर अंत तक देखते रहिए। चैनल पर अगर आप हमारी पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए और वीडियो को दिल से एक लाइक जरूर कर देना। भारत वर्सेस बांग्लादेश के बीच दूसरे टी ट्वेंटी मुकाबले का जब टॉस उछाला गया तो टॉस की बाजी बांग्लादेश के गेंदबाज और टीम कप्तान ने जीतकर पहले गेंदबाजी करने का फैसला किया। टॉस जीतकर बांग्लादेश के गेंदबाज और कप्तान बेहद ही ज़्यादा खुश हुए। शायद उन्हें लगा कि टॉस की बाजी हम जीत गए तो इस दूसरे टी ट्वेंटी मुकाबले को जीत लेंगे और सीरीज में बराबरी पाने के लिए दूसरा टी ट्वेंटी का मुकाबला हर हाल में हमें जीतना था। बांग्लादेश की टीम की सोच यही थी, लेकिन बांग्लादेश की टीम की तरफ से एक खतरनाक विस्फोटक गेंदबाज आया तो वहीं भारतीय टीम की तरफ से दो ओपनर बल्लेबाज यशस्वी जायसवाल और शुभमन गिल मैदान पर बल्लेबाजी करने के लिए कूद पड़े। यशस्वी जायसवाल ने पहले एक ओवर में शानदार तरीके से एक चौके और एक गगनचुंबी छक्के की मदद से तो वहीं पहले ओवर की छठी बॉल पर दौड़कर दो रन लिए, जहां पर बारह रन यशस्वी जायसवाल ने ठोक दिए। भारतीय टीम की शुरुआत काफी बेहतरीन थी। चौके से भारतीय टीम के तूफानी विस्फोटक बल्लेबाज यशस्वी जायसवाल ने शुरुआत की थी। तो वहीं दूसरे ओवर की पहली बॉल पर एक कवर ड्राइव की ओर यहाँ पर चौका शुभमन गिल ने भी ठोक दिया। पहले ओवर की दूसरी बॉल पर गगनचुंबी छक्का ठोक दिया। पहले ओवर की चौथी बॉल पर दौड़कर दो रन लिए, यहाँ पर स्ट्राइक अपने पास रखी और पहले ही ओवर की छठी बॉल पर फिर एक छक्का ठोक दिया। घातक विस्फोटक बल्लेबाज शुभमन गिल का बल्ला मैदान पर तूफानी विस्फोटक तरीके से चल रहा था। शुभमन गिल और तूफानी विस्फोटक बल्लेबाज यशस्वी जायसवाल दोनों तूफानी विस्फोटक बल्लेबाज एक दूसरे की मदद से काफी तूफानी खतरनाक विस्फोटक अंदाज में मैदान पर डटकर बल्लेबाजी कर रहे थे। दोस्तों यशस्वी जायसवाल ने तीसरे ओवर की पहली बॉल पर चौका ठोक दिया। तीसरे ओवर की तीसरी बॉल पर यहां पर फिर एक गगनचुंबी छक्का ठोक दिया। तीसरे ओवर की चौथी बॉल पर दौड़कर दो रन लिए और तीसरे ओवर की पांचवी बॉल पर फिर एक छक्का ठोक दिया। जायसवाल ने बत्तीस रनों की नाबाद पारी खेल डाली तीसरे ओवर में।
दोनों खतरनाक विस्फोटक शेर एक दूसरे की मदद से काफ़ी तबाही भरी विस्फोटक बल्लेबाजी कर रहे थे और बांग्लादेश के गेंदबाज और कप्तान की धज्जियां उड़ा रहे थे। तो वहीं भारतीय टीम के तूफानी विस्फोटक बल्लेबाज शुभमन गिल को लेकर के भारतीय टीम को काफ़ी बड़ा झटका लगा, जब शुभमन गिल चौथे ओवर की पहली बॉल पर कैच आउट का सामना कर बैठे और महज तैंतीस रन ठोक करके आउट हुए। जी हाँ दोस्तों, जैसे ही शुभमन गिल आउट हुए यहाँ पर भारतीय टीम में सनसनी छा गई। चौथे ओवर की पहली बॉल पर शुभमन गिल के आउट होने के बाद मैदान पर अभिषेक शर्मा बल्लेबाजी करने के लिए आए। काफ़ी खतरनाक विस्फोटक बल्लेबाज अभिषेक शर्मा का बल्ला मैदान पर तूफानी विस्फोटक तरीके से चलने लगा। चौथे ओवर की तीसरी बॉल पर गगनचुंबी छक्का ठोक दिया। चौथे ओवर की चौथी बॉल पर कवर ड्राइव की ओर चौका ठोक दिया। चौथे ओवर की यहाँ पर दोस्तों छठी बॉल पर तूफानी विस्फोटक बल्लेबाज यशस्वी जायसवाल आउट हो गए। यशस्वी जायसवाल के आउट होने के बाद अभिषेक शर्मा का साथ देने के लिए मैदान पर ऋतुराज गायकवाड़ बल्लेबाजी करने के लिए आए। ऋतुराज गायकवाड़ और अभिषेक शर्मा ने ताबड़तोड़ विस्फोटक बल्लेबाजी करनी शुरू कर दी। दोनों खतरनाक विस्फोटक शेर एक दूसरे की मदद से काफ़ी तबाही भरी विस्फोटक बल्लेबाजी करने लगे और बांग्लादेश के गेंदबाज और कप्तान की धज्जियां उड़ाने लगे। ऋतुराज गायकवाड़ और अभिषेक शर्मा दोनों खतरनाक विस्फोटक शेर एक दूसरे की मदद से काफ़ी तबाही भरी विस्फोटक बल्लेबाजी कर रहे थे। आप सभी को बता दें, तूफानी खतरनाक विस्फोटक बल्लेबाज, तूफानी खतरनाक विस्फोटक बब्बर शेर यशस्वी जायसवाल शुभमन गिल के आउट होने के बाद ऋतुराज गायकवाड़ आउट हुए उन्नीस रन ठोक करके, जहां पर भारतीय टीम को काफी बड़ा झटका लगा। छठे ओवर की चौथी बॉल पर ऋतुराज गायकवाड़ के आउट होने के बाद मैदान पर बल्लेबाजी करने के लिए विकेट कीपर बल्लेबाज आप सभी को बता दें ऋषभ पंत आए। छठे ओवर की बची दो गेंदों पर लगातार दो छक्के ऋषभ पंत ने ठोक दिए। तो वहीं सातवें ओवर की तीसरी बॉल पर अभिषेक शर्मा जैसे तूफानी विस्फोटक बल्लेबाज अड़तीस रन ठोक करके आउट हुए। अब अभिषेक शर्मा, ऋतुराज गायकवाड़, शुभमन गिल, यशस्वी जायसवाल के आउट होने के बाद मैदान पर विकेट कीपर बल्लेबाज ऋषभ पंत का साथ देने के लिए हार्दिक पांड्या आए। जी हाँ, हार्दिक पांड्या वो तूफानी वो विस्फोटक बल्लेबाज है जिसने अपनी तूफानी विस्फोटक बल्लेबाजी से बड़े से बड़े रिकॉर्ड तोड़े हैं। हार्दिक पांड्या ने ताबड़तोड़ बल्लेबाजी करनी शुरू कर दी, लेकिन दोस्तों हार्दिक पांड्या ताबड़तोड़ तरीके से बल्लेबाजी तो कर रहे थे, लेकिन भारतीय टीम के तूफानी विस्फोटक बल्लेबाज विकेट कीपर बल्लेबाज ऋषभ पंत ज़्यादा देर तक टिक नहीं पाए। यहाँ पर आठवें ओवर की पहली बॉल पर एक गगनचुंबी छक्का पांड्या ने ठोक दिया। आठवें ओवर की दूसरी बॉल पर एक कवर ड्राइव की ओर चौका ठोक दिया। आठवें ओवर की तीसरी बॉल पर दौड़कर एक रन लिया और स्ट्राइक विकेट कीपर बल्लेबाज ऋषभ पंत को दे दी। लेकिन ऋषभ पंत से उम्मीदें ये नहीं थी। ऋषभ पंत यहाँ पर आठवें ओवर की पांचवीं ओवर पर एक तगड़ा शॉट खेलने के चक्कर में कैच आउट का सामना कर बैठे। विकेट कीपर बल्लेबाज ऋषभ पंत काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन विस्फोटक बल्लेबाजी कर रहे थे और सही अगर बल्लेबाजी करते तो भारतीय टीम का स्कोर काफ़ी आगे तक ले जा सकते थे। अब पांचवा जो विकेट था वो ऋषभ पंत का जाकर के गिरा, जहां पर हार्दिक पांड्या को काफ़ी बड़ा झटका लगा, लेकिन हार्दिक पांड्या मैदान पर डटकर बल्लेबाजी कर रहे थे। आठवें ओवर की बची तीन गेंदों पर लगातार तीन छक्के हार्दिक पांड्या ने ठोक दिए। विकेट कीपर बल्लेबाज ऋषभ पंत के आउट होने के बाद मैदान पर एक तूफानी खतरनाक विस्फोटक बल्लेबाज आया, जिसने बांग्लादेश के गेंदबाज और कप्तान को धोने में कोई कसर नहीं छोड़ी। जी हम बात करने वाले हैं सूर्य कुमार यादव की। बांग्लादेश के गेंदबाज और कप्तान बेहद ही ज़्यादा खुश थे जब भारतीय टीम के पांच विकेट आठवें ओवर में चले गए, लेकिन मैदान पर सूर्य कुमार यादव ने आते ही बांग्लादेश की खुशियां पल भर में छीन ली। नौवें ओवर की छह गेंदों पर लगातार गगनचुंबी छह छक्के ठोक करके बांग्लादेश की पूरी की पूरी टीम को ताश के पत्तों की तरफ बिखेर कर रख दिया। बांग्लादेश का जो गेंदबाज है वो दौड़कर सूर्य कुमार यादव का बल्ला चेक करने के लिए आया। तो वहीं युवराज सिंह का रिकॉर्ड पल भर में तोड़कर भारतीय टीम के तूफानी विस्फोटक बल्लेबाज सूर्य कुमार यादव ने मैदान पर तूफान मचा दिया। अस्सी साल पुराना पल भर में रिकॉर्ड तोड़ दिया और किसी ऐसे बल्लेबाज ने बांग्लादेश के खिलाफ छह गेंदों पर छह छक्के नहीं ठोके थे, लेकिन सूर्य कुमार यादव ने बांग्लादेश के खिलाफ नौवें ओवर की छह गेंदों पर लगातार गगनचुंबी छह छक्के ठोक दिए और बांग्लादेश के गेंदबाजों की हेकड़ी निकाल कर रख दी। तो वहीं दसवें ओवर की पहली बॉल पर एक कवर ड्राइव की ओर चौका हार्दिक पांड्या ने ठोक दिया। दसवें ओवर की दूसरी बॉल पर एक गगनचुंबी छक्का ठोक दिया। दसवें ओवर की तीसरी बॉल पर दौड़कर दो रन ले जा रहा पांड्या ने स्ट्राइक अपने पास रखी और दसवें ओवर की चौथी बॉल पर एक छक्का फिर ठोक दिया। दसवें ओवर की पांचवी बॉल पर एक रन लिया और स्ट्राइक यहाँ पर तूफानी विस्फोटक बल्लेबाज सूर्य कुमार यादव को दी। सूर्य कुमार यादव ने दसवें ओवर की बची दो गेंदों पर लगातार दो चौके ठोक दिए। घातक विस्फोटक बल्लेबाज सूर्य कुमार यादव और हार्दिक पांड्या दोनों खतरनाक विस्फोटक शेर एक दूसरे की मदद से काफी तूफानी खतरनाक विस्फोटक अंदाज में मैदान पर डट कर बल्लेबाजी कर रहे थे। लेकिन दोस्तों ग्यारहवें ओवर की दूसरी बॉल पर भारतीय टीम को काफी बड़ा झटका लगा जब छठा विकेट भारतीय टीम के तूफानी विस्फोटक बल्लेबाज हार्दिक पांड्या के गिरा। अड़तालीस यानी कि अड़तालीस रन ठोक करके जब हार्दिक पांड्या आउट हुए तो भारतीय टीम को काफी बड़ा झटका लगा। हार्दिक पांड्या के आउट होने के बाद मैदान पर एक तूफानी खतरनाक विस्फोटक बल्लेबाज आया जो महेंद्र सिंह धोनी के नाम से जाना जाता है। जी हम बात करने वाले हैं रिंकू सिंह की, क्योंकि भारतीय टीम के रनों की जिम्मेदारी सिर्फ रिंकू सिंह और सूर्य कुमार यादव के कंधों पर आ चुकी थी। क्योंकि दोस्तों सूर्य कुमार यादव और रिंकू सिंह वो तूफानी वो खतरनाक विस्फोटक बल्लेबाज हैं जो बड़े से बड़े रिकॉर्ड पर भर में तोड़ देते हैं। अब रिंकू सिंह और सूर्य कुमार यादव ने बांग्लादेश की टीम को दूसरे टी ट्वेंटी मुकाबले में इस कदर धोया कि वो सातों जन्म तक नहीं भूल पाएंगे। रिंकू सिंह और सूर्य कुमार यादव दोनों खतरनाक विस्फोटक शेर एक दूसरे की मदद से काफ़ी तबाही भरी विस्फोटक बल्लेबाजी करने लगे। दोस्तों यहां पर ग्यारहवें ओवर की बची तीन गेंदों पर लगातार गगनचुंबी तीन छक्के रिंकू सिंह ने ठोक दिए। आते ही रिंकू सिंह तूफानी विस्फोटक तरीके से मैदान पर गरजने लगे और बांग्लादेश के गेंदबाज और कप्तान की धज्जियां उड़ाने लगे। तो वहीं दोस्तों बारहवें ओवर की छह गेंदों पर रिंकू सिंह ने एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, चार नहीं, पांच नहीं, बल्कि लगातार छह गेंदों पर गगनचुंबी छह छक्के ठोक दिए और युवराज सिंह का रिकॉर्ड भी यहां पर दूसरे टी ट्वेंटी मुकाबले में बना करके तोड़ दिया। दोस्तों रिंकू सिंह वो तूफानी विस्फोटक बल्लेबाज है जिसका बल्ला मैदान पर तूफानी विस्फोटक तरीके से चल रहा था। रिंकू सिंह और सूर्य कुमार यादव काफ़ी आक्रमण और विस्फोटक अंदाज में मैदान पर डटकर बल्लेबाजी कर रहे थे। तेरहवें ओवर की छह गेंदों पर लगातार चार छक्के दो चौके सूर्य कुमार यादव ने ठोक दिए। दोस्तों चौदहवें ओवर की छह गेंदों पर लगातार तीन छक्के तीन चौके यहां पर रिंकू सिंह ने फिर ठोक दिए। रिंकू सिंह का बल्ला मैदान पर रुकने का नाम नहीं ले रहा था। रिंकू सिंह और तूफानी विस्फोटक बल्लेबाज आप सभी को बता दें सूर्य कुमार यादव काफी तबाही भरी विस्फोटक बल्लेबाजी कर रहे थे। बांग्लादेश के गेंदबाज और कप्तान के पसीने छूट गए। कुछ बांग्लादेश के गेंदबाज ऐसे थे जो दौड़कर रिंकू सिंह और सूर्य कुमार यादव का बल्ला चेक करने के लिए आ रहे थे कि आखिरकार इनके बल्ले में ऐसा क्या है जो बॉल छूते ही सीधा बाउंड्री लाइन के बाहर जाती है। बांग्लादेश के गेंदबाज और कप्तान काफी ज्यादा हैरान और परेशान थे। तो वहीं कोच गौतम गंभीर को भी अपनी आंखों पर भरोसा नहीं हो रहा था। भारतीय टीम के तूफानी विस्फोटक बल्लेबाज सूर्य कुमार यादव ने सत्रहवें ओवर की छह गेंदों पर लगातार गगनचुंबी छह छक्के ठोक दिए। अठारहवें ओवर की छह गेंदों पर लगातार चार छक्के दो चौके रिंकू सिंह ने ठोक दिए। उन्नीसवें ओवर की छह गेंदों पर दो कवर ड्राइव के चौके और एक आसमानी गगनचुंबी छक्का सूर्या ने फिर ठोक दिया। भारतीय टीम के तूफानी विस्फोटक शेरों ने ताबड़तोड़ बल्लेबाजी करते हुए मैदान पर कोहराम मचा दिया।
के रनों का लक्ष्य का पीछा करने के लिए उतरी तो काफ़ी ज़्यादा बौखलाई हुई थी। हमारे भारतीय टीम के तूफानी खतरनाक विस्फोटक शेरों ने बीसवें ओवर तक पहुंचते पहुंचते काफ़ी ताबड़तोड़ बल्लेबाजी की। सूर्य कुमार यादव ने तहरी तो वहीं रिंकू सिंह ने दोहरी शतक की पारी खेल डाली। बांग्लादेश की टीम जो मैदान पर बल्लेबाजी करने को उतरी तो काफ़ी ज़्यादा बौखलाई हुई थी, क्योंकि उन्हें ऐसा ऐसा लग रहा था कि दूसरा टी का मुकाबला हम हर हाल में जीत लेंगे। लेकिन भारतीय टीम की तरफ से कुलदीप यादव ने पहले एक ओवर में यहाँ पर अट्ठारह रन देते हुए एक विकेट भी चटका दिया, लेकिन रन अट्ठारह दे दिए। दूसरे ओवर में मोहम्मद सिराज ने चौबीस रन दे दिए, लेकिन एक विकेट मोहम्मद सिराज ने भी चटका दिया। जसप्रीत बुमराह ने इकतीस रन दे दिए तीसरे ओवर में, लेकिन दो विकेट चटका दिए। अब चार विकेट इनके तो सिर्फ तीन ओवर के भीतर ही चले गए। बांग्लादेश के गेंदबाज और कप्तान काफ़ी ज़्यादा हैरान और परेशान थे। तो वहीं घातक विस्फोटक बल्लेबाज चौथे ओवर की दूसरी बॉल पर भारतीय टीम को काफ़ी बड़ा झटका लग गया, क्योंकि चौथे ओवर की दूसरी बॉल पर एक बल्लेबाज ने एक सौ चौंतीस मीटर लॉन्ग छक्का ठोक दिया। यहाँ पर रवि बिश्नोई जब पांचवा ओवर लेकर के गए तो लगातार तीन छक्के तीन चौके ठोक दिए। जब छठा ओवर लेकर के मोहम्मद सिराज गए तो लगातार चार छक्के दो चौके ठोक दिए। दोस्तों बांग्लादेश के दो बल्लेबाज ऐसे आ चुके थे जो मैदान पर तबाही भरी विस्फोटक बल्लेबाजी कर रहे थे। भारतीय टीम ने नौवें ओवर तक पहुंचते पहुंचते पांच विकेट हासिल तो कर लिए, लेकिन बांग्लादेश के दो बल्लेबाज ऐसे थे जो मैदान पर तबाही भरी विस्फोटक बल्लेबाजी कर रहे थे, जो रुकने का नाम नहीं ले रहे थे और उनका बल्ला मैदान पर तूफानी विस्फोटक तरीके से चल रहा था। भारतीय टीम को एक पल के लिए ऐसा लगा कि यहाँ पर भारतीय टीम, दोस्तों आप सभी को बता दें, दूसरा टी ट्वेंटी का मुकाबला हार जाएगी और भारतीय टीम को काफ़ी जो है तगड़ी हार का सामना करना पड़ेगा, क्योंकि छक्के पर छक्के चौके पर चौके ठोक रहे थे। बांग्लादेश के गेंदबाज और कप्तान काफ़ी ताबड़तोड़ तरीके से मैदान पर डटकर गेंदबाजी कर रहे थे। बांग्लादेश की टीम की तरफ से यहाँ पर भारतीय टीम के तूफानी विस्फोटक गेंदबाजी की तरफ से यहाँ पर हर्षदीप सिंह जब बारहवां ओवर लेकर के गए तो लगातार तीन छक्के तीन चौके ठोक दिए। तेरहवां ओवर लेकर के जब यहाँ पर तूफानी विस्फोटक गेंदबाज मोहम्मद सिराज गए तो दो चौके और चार गगनचुंबी छक्के ठोक दिए। जब जसप्रीत बुमराह गए पंद्रहवां ओवर लेकर के तो पंद्रहवें ओवर की छह गेंदों पर दो विकेट जसप्रीत बुमराह ने फिर चटका दिए और बांग्लादेश के गेंदबाज और कप्तान का घमंड चकनाचूर कर दिया। तो वहीं रवि बिश्नोई ने यहाँ पर सत्रहवें ओवर की छह गेंदों पर एक विकेट ले लिया। तो वहीं तूफानी विस्फोटक बल्लेबाज आप सभी को बता दें यहाँ पर सूर्य कुमार यादव ने यहाँ पर बेहतरीन तरीके से हार्दिक पांड्या के ओवर में कैच पकड़ा और उन्नीसवें ओवर तक जाते आते भारतीय टीम के तूफानी विस्फोटक शेरों ने बांग्लादेश की टीम को ढेर कर दिया और दोस्तों दोस्तों दूसरा टी ट्वेंटी का वार्म मुकाबला जीत लिया। चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक शेयर जरूर करिए। मिलते हैं अगले वीडियो में।